Assessment of learning में अभी तक आप सभी को समझ आ चुका होगा कि असेसमेंट या आकलन क्या होता है, लेकिन इस वीडियो में एक नया क्वेश्चन हमारे सामने आ गया, एक नई प्रॉब्लम हमारे सामने आ गई कि Alternative Assessment Techniques कौन-कौन सी हैं, कि असेसमेंट की जो वैकल्पिक जो विधियाँ हैं, तरीके हैं, वो कौन-कौन से हैं। तो देखिए, एक बहुत कॉमन तरीका क्या है असेसमेंट का, पेन पेपर टेस्ट, जिसमें आप अपनी, चाहे हम क्लास टेस्ट की बात करते हैं, चाहे एनुअल एग्जाम की बात करते हैं, तो आप कैसे देते हैं, आ, पेन पेपर, क्वेश्चन पेपर सामने आता है, पेन लेके जाते हैं और आंसर शीट पे उसको करना होता है। तो ये बहुत कॉमन एक हम कहते हैं टेक्निक है। लेकिन इसके माध्यम से बच्चे की जो क्षमता है, उनकी जो थिंकिंग है, जो उनकी जो एबिलिटी है, हर चीज़ का पेन पेपर टेस्ट से पता नहीं लगाया जा सकता। तो इसके लिए अगर बच्चे के बारे में अच्छे से जानना है, समझना है, उसके विचारों को जानना है, उसकी जो प्रॉब्लम, अ, सॉल्विंग एबिलिटी है उसके बारे में जानना है, उसकी सोच के बारे में जानना है, तो असेसमेंट के कुछ और तरीके भी हैं जिसको हम कहते हैं Alternative Assessment टेक्निक। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इसमें portfolio आता है, rubrics आते हैं, focusgroupdiscussion आता है, पीयर एंड selfassessment आता है, जहाँ पर नंबर्स की बात नहीं की जाती, जहाँ पर बच्चों की थिंकिंग की बात की जाती है, उनकी एबिलिटीज़ की बात की जाती है, उनके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल की बात की जाती है। तो इस वीडियो में हम portfolio को जानेंगे, rubrics को जानेंगे, focusgroupdiscussion पे बात करेंगे, पीयर एंड selfassessment क्या होता है इस पर हम बात करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। और आमतौर पर जैसे मैंने आपको बताया कि हम देखते हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में क्या होता है, पेन पेपर टेस्ट होता है, बच्चों के सामने क्वेश्चन पेपर आता है, बच्चे उसको करते हैं, आंसर सॉल्व करते हैं, पेपर चेक होता है और उसके हिसाब से बच्चों को नंबर दिए जाते हैं। लेकिन इस पेन पेपर टेस्ट से बच्चे की जो उनकी जो नॉलेज है, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, उसका सही तरीके से पता नहीं लगाया जा सकता। तो एक कागज और पेंसिल परीक्षण है, बच्चों की जो उच्च स्तरीय जो सोच होती है, उनकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो स्किल होती है, जो उनकी क्षमताएँ होती हैं, उसको सही तरीके से माप नहीं पाते, क्योंकि अच्छे नंबर तो बच्चों के एक दूसरे को पेपर देखकर ही, अ, बच्चे कर लेते हैं, या किसी की राइटिंग स्किल अच्छी है तो उस बेस पर भी बच्चों के अच्छे नंबर आ जाते हैं। तो पेन पेपर टेस्ट से जो बच्चों की सोच समझ, उसको सही तरीके से, अच्छे तरीके से उसका आकलन नहीं किया जा सकता। तो ऐसे में ज़रूरत होती है कि जो असेसमेंट के जो अल्टरनेटिव जो मेथड हैं उनकी आवश्यकता होती है। तो ये अल्टरनेटिव मेथड्स कौन-कौन से हैं, portfolio, rubrics, focusgroupdiscussion and peer and selfassessment. तो ये, ये फोर जो अलग-अलग टेक्निक्स हैं, एक एक करके हम इनकी बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं portfolio की, कि portfolio क्या होता है, तो इसको भी हम समझ लेते हैं।
एक विद्यार्थी कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर हम देखते हैं कि हर दिन कुछ ना कुछ सीखता है, अलग-अलग एक्टिविटीज़ करता है। तो अक्सर हम देखते हैं कि कुछ बच्चे हैं वो पेंटिंग करते हैं, ड्राइंग करते हैं, कुछ बच्चे कहानियाँ लिखते हैं, कविताएँ लिखते हैं, पोएम लिखते हैं, सुनाते हैं। कुछ बच्चे हैं नाटक जो है, एक्टिंग, इस तरह की एक्टिविटीज़ करते हैं। कुछ बच्चे हम देखते हैं जैसे गांव साइड में, विलेज साइड में अक्सर देखो तो बच्चे अपने खिलौने भी खुद से बना लेते हैं। कुछ बच्चे बुक्स पढ़ने या बुक्स को कलेक्ट करने का शौक होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अलग-अलग बच्चे हैं, सबकी अलग-अलग हॉबीज़ होती है, सबके अलग-अलग इंटरेस्ट होते हैं। तो वे इन गतिविधियों के माध्यम से अपनी क्षमताओं और रुचियों को उजागर करते हैं। तो अक्सर हम देखते हैं क्लास में आप देखेंगे बहुत सारे बच्चे हैं, हर कोई पढ़ने में तो अच्छा हो ही नहीं सकता, लेकिन कुछ बच्चे खेल में अच्छे होते हैं, कुछ बच्चे ड्राइंग में अच्छे होते हैं, कुछ बच्चे सिंगिंग में अच्छे होते हैं। तो कैसे पता चलता है कि कोई ड्राइंग में अच्छा है, कोई सिंगिंग में अच्छा है, कोई डांसिंग में अच्छा है, कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है? तो जाहिर सी बात है कुछ एविडेंस होंगे उसके लिए। जैसे अगर मान लो कोई सिंगिंग में अच्छा है तो उसकी ऑडियो क्लिप हो सकती है, उसके सर्टिफिकेट्स हो सकते हैं, सिंगिंग में मेडल्स हो सकते हैं। इसी तरह कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है तो उसके भी मेडल हो सकते हैं, सर्टिफिकेट हो सकते हैं उसके पास। और इसके अलावा कोई डांसिंग में अच्छा है तो उसके भी मेडल, सर्टिफिकेट या उसकी जो डांसिंग वीडियो है, सारी चीज़ें हो सकती हैं, सारे एविडेंस हो सकते हैं। और जिसकी ड्राइंग अच्छी है तो उसके पास उसके घर पे बनाई हुई उसकी जो अलग-अलग उसने जो ड्राइंग बनाई होगी तो वो भी एविडेंस होते हैं। तो इसी के आधार पर इसी के आधार पर इन जो ये डॉक्यूमेंट होते हैं इसको कलेक्ट किया जाता है। तो ये जो डॉक्यूमेंट का जो एक कलेक्शन होता है इसे ही हम क्या कहते हैं, portfolio कहते हैं। और इसी के बेस पर हमें बच्चे के पर्टिकुलर फील्ड में जो उनका इंटरेस्ट होता है, जो रुचि होती है, उसके बारे में पता चलता है। तो portfolio क्या है? Portfolio is a systematic collection of these work of student की portfolio विद्यार्थी के इन कार्यों का एक व्यवस्थित संग्रह है। तो आप में से भी काफ़ी सारे बच्चे स्पोर्ट्स में अच्छे होंगे, ड्राइंग में अच्छे होंगे, डांस में अच्छे होंगे। तो अगर किसी को पता लगाना है कि भाई आप ड्राइंग में अच्छे हैं, डांस में अच्छे हैं, तो कैसे पता लगाएगा? आपके पास वो रिकॉर्ड्स होंगे, चाहे ऑडियो फॉर्म में हो, चाहे वीडियो फॉर्म में हो, चाहे डॉक्यूमेंट फॉर्म में हो, फॉर्म वो, वो, वो एविडेंस होंगे। उसी के बेस पर चाहे टीचर को पता चले, चाहे आपके फ्रेंड है उनको पता चले कि आप इस पर्टिकुलर फील्ड में बहुत अच्छे हैं। तो portfolio यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि it is a collection of students best work in a specific subject area की किसी विशिष्ट विषय क्षेत्र में विद्यार्थियों के सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह है। इसी बेस पर हमें पता लगा सकते हैं कि जो बच्चा है इस पर्टिकुलर फील्ड में बहुत अच्छा है और इस फील्ड में बच्चों को आगे जाना चाहिए। तो portfolio is given importance as an assessment tool की portfolio को एक आकलन उपकरण के रूप में महत्व दिया जाता है, क्योंकि इससे बच्चे के बारे में सही तरीके से पता चलता है कि उसकी क्या क्षमताएं हैं, उसकी क्या रुचियां हैं। तो this requires collecting evidence of students work कि इसके लिए विद्यार्थियों के जो कार्य हैं, ठीक है, उनसे संबंधित जो साक्ष्य हैं उसको इकट्ठा करने की आवश्यकता होती है।
इकट्ठा करने के बाद ही जो एविडेंस है उसी बेस पर तो ये पता चलता है ना कि जो बच्चा है किस पर्टिकुलर फील्ड में अच्छा है, उसकी जो स्ट्रेंथ है किस फील्ड में है। तो इससे शिक्षकों को किसी विशिष्ट विषय क्षेत्र में विद्यार्थियों की प्रतिभा का पता चलता है और उस बेस पर टीचर क्या करता है, बच्चों को गाइड कर सकता है। उस बेस पर ही जो टीचर है बच्चों के पेरेंट्स से बात कर सकता है ताकि बच्चे की जो इंटरेस्ट है, जो रुचि है, जो एरिया है, उस एरिया में बच्चों को आगे बढ़ाया जा सके। तो only through this teacher can find out the interest and ability of the student की इसके द्वारा ही शिक्षक विद्यार्थियों की रुचि और उनकी क्षमता का पता लगा सकते हैं और इसी बेस पर जो टीचर हैं बच्चों के माता-पिता के साथ संवाद कर सकते हैं कि आप आगे चलकर बच्चों को इस पर्टिकुलर फील्ड में ही भेजिए ताकि बच्चा और बेहतर तरीके से कर सके। तो through this learners learn to assess their progress की इसके द्वारा बच्चों को भी अपनी प्रगति का आकलन करना सीखते हैं, बच्चों को भी अपने बारे में पता चलता है कि हाँ इस फील्ड में हमारी जो क्षमताएं हैं, स्ट्रेंथ है, बहुत अच्छा है और हमें इस फील्ड में जाना चाहिए। तो देखिए कुछ एग्जाम्पल हैं, आ, किसी बच्चे की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है तो कैसे अच्छी है, उसकी जो कॉपी है, नोटबुक्स है, उसे हम पता लगा सकते हैं। इसके अलावा स्टोरी, ऐसे पोएम रिटन जो बच्चे लिखते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट, फोटोग्राफी, इससे पता चलता है कि बच्चों की जो फोटोग्राफी है कि हाँ इसकी जो इसका जो इंटरेस्ट है फोटोग्राफी में है, वो कैसे पता चलेगा, उसने जो अलग-अलग फोटोज़ जो होंगी क्लिक की होंगी। इसके अलावा ऑडियो ऑफ सिंगिंग की कोई गाने में अच्छा है तो उसकी जो पास एविडेंस क्या होगा, उसकी सिंगिंग की जो ऑडियो हो या वीडियो है। इस, इसके अलावा videos of dance, drama and acting, sports, तो अलग-अलग इस तरह के एरिया हो सकते हैं। तो इनसे रिलेटेड जो बच्चों के पास डॉक्यूमेंट है उस बेस पर, उस मतलब उस जो डॉक्यूमेंट है उसके जो कलेक्शन को ही हम क्या कहते हैं, portfolio, जिससे के द्वारा टीचर्स को बच्चे के बारे में पता चलता है सही प्रकार से। तो portfolio आपको समझ में आ गया होगा। अब हम rubrics की बात करें कि rubrics क्या है, तो देखिए इस इमेज में आपको दिख रहा होगा, दो इमेज हैं जहाँ पे excellent, good, satisfactory, need improvement या एक्सेप्शनल, एवरेज, पुअर। तो एक तरह का क्या है, रूब्रिक रेटिंग स्केल है। तो देखिए जब हम portfolio की बात करते हैं ना, तो portfolio से हमें क्या पता चल रहा है, portfolio से हमें पता चल रहा है कि जो बच्चा है किस पर्टिकुलर फील्ड में जो अच्छा बच्चा है बेहतर है, ठीक है। लेकिन rubrics से हम क्या पता लगा सकते हैं कि एक rubrics क्या है, एक रेटिंग स्केल है। तो इस rubrics से हमें पता चलता है कि अगर बच्चा किसी पर्टिकुलर फील्ड है तो उस पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे की स्ट्रेंथ क्या है, बच्चा बहुत अच्छा है, बच्चा एवरेज है या बच्चा बिलो एवरेज है। तो इस रेटिंग स्केल से हमें बच्चे के बारे में पता चलता है कि पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे की क्या स्ट्रेंथ है, कितना बच्चा बेहतर तरीके से कर सकता है या कर रहा है।
तो और rubric is a rating system की रूब्रिक एक रेटिंग प्रणाली है जो आप वीडियो में, जो आप इमेज में देख चुके हैं। The portfolio is assessed with the help of rubrics की portfolio का आकलन rubrics की मदद से किया जाता है। इसके द्वारा शिक्षक ये निर्धारित कर सकते हैं कि कोई विद्यार्थी किसी कार्य को करने में किस स्तर तक दक्षता में सक्षम है। This includes different levels of performance की इससे अलग अलग स्तर के प्रदर्शन शामिल है। जैसा आपने इमेज में देखा कि पहले में क्या है, एक्सीलेंट है, ठीक है, दूसरे में क्या है, गुड है, ठीक है, तीसरे में क्या है, सेटिस्फैक्ट्री है। तो इस तरह से उसमें अलग अलग लेवल है कि पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे का लेवल क्या है, बिल्कुल बच्चा एक्सेप्शनल है या बच्चा गुड है, मतलब ठीक है, एक नॉर एवरेज है या बिलो एवरेज है। तो उसमें भी हम rubrics में देख रहे हैं कि प्रदर्शन के अलग अलग स्तर वहाँ पर हमें मिलते हैं। तो ये भी क्या है, assessment की एक अल्टरनेटिव जो टेक्निक्स है जिससे हमें बच्चे के बारे में, उसकी स्ट्रेंथ के बारे में और किस क्षेत्र में उसकी क्या काबिलियत है, क्या क्षमता है, उसके बारे में हमें पता चलता है। तो अब हम बात करते हैं focusgroupdiscussion। तो देखिए ग्रुप डिस्कशन तो आपने सुना होगा, समूह चर्चा कि किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे क्लास में जो बच्चे हैं आपस में एक दूसरे के साथ डिस्कशन करते हैं तो उसको हम ग्रुप डिस्कशन कहते हैं। लेकिन जब हम focusgroupdiscussion की बात करते हैं ना, तो focusgroupdiscussion क्या होता है, तो इसको भी हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम focusgroupdiscussion की बात करें तो it is a form of qualitative research की गुणात्मक शोध का एक रूप है। तो इसमें पूरी क्लास नहीं होती, ठीक है, इसमें डिस्कशन में क्लास में आ, कुछ बच्चे हो सकते हैं, ठीक है, और आ, उन बच्चों को किस बेस पर उनका चयन किया जा जाता है, तो हो सकता है कि जो बच्चे हैं उनका से किसी टॉपिक पर उनका सेम इंटरेस्ट है, ठीक है। तो इस समूह में रुचि के समान विषय पर चर्चा करने के लिए विद्यार्थी शामिल होते हैं। तो एक पूरा फोकस ग्रुप होता है और उस ग्रुप को अगर हम देखते हैं तो उनका पर्टिकुलर इंटरेस्ट किसी एक टॉपिक पे हो सकता है, तो उस टॉपिक पर इस तरह का ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, उन बच्चों का सेम बैकग्राउंड हो सकता है। तो इसलिए तो यहाँ पर एक फोकस ग्रुप होता है, बच्चों का एक ग्रुप होता है, एट ट्वेल्व स्टूडेंट का ग्रुप होता है जिनके सेम इंटरेस्ट हो सकते हैं, ठीक है, होते हैं। और उनके साथ जो टीचर है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर ग्रुप डिस्कशन करते हैं। तो this this is usually group interview की एक तरह का क्या है, एक ग्रुप इंटरव्यू है। तो ग्रुप इंटरव्यू, ग्रुप इंटरव्यू का मतलब क्या है कि जहाँ पर ग्रुप में टीचर क्या कर रहा है, बच्चों से कोई क्वेश्चन पूछ रहा है और उस क्वेश्चन पर बच्चे आपस में डिस्कशन कर रहे हैं। तो it is facilitated facilitated by the teacher कि इसके इसे क्या किया जाता है, शिक्षक के द्वारा सुविधा प्रदान की जाती है। मतलब यहाँ पे टीचर है जो इस पूरे ओवरऑल जो इंटरव्यू है उसको देख रहा है, बच्चों से क्वेश्चन पूछ रहा है, बच्चे भी एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ रहे हैं और उसी क्वेश्चन पर डिस्कस, अ, डिस्कशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर एक कॉमन चीज़ क्या है? देखिए कॉमन चीज़ ये है कि यहाँ पर जिसे हम क्लास में ग्रुप, अ, डिस्कशन देखते हैं तो उसमें पूरी क्लास शामिल होती है, लेकिन यहाँ पे पूरी क्लास नहीं है। यहाँ पर, अ, कोई भी पर्टिकुलर, अ, टॉपिक हो सकता है, ठीक है, उसमें जो सेम इंटरेस्ट वाले बच्चे हैं, ठीक है, वही इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक एग्जांपल के लिए ले लेते हैं कि मान लो क्लास में, अ, या ले लेते हैं कि टेंथ क्लास में, अ, की बात करते हैं, उसमें, अ, अगर मान लो सोशल साइंस किसी भी एक टॉपिक पर, जियो-, जियोग्राफी का टॉपिक है, उस पर अगर ग्रुप डिस्कशन रखा जाए तो ये जरूरी तो थोड़ा ना है कि क्लास में सभी बच्चों का जो, अ, इंटरेस्ट है वो जियोग्राफी में होगा। तो सिर्फ जिन बच्चों का इंटरेस्ट जियोग्राफी में होगा या हिस्ट्री में होगा वही बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो एक फोकस ग्रुप होता है, ठीक है, अ, कुछ क्वेश्चन होते हैं, टीचर बच्चों से पूछता है, बच्चे आपस में बिल्कुल फ्रीली एक दूसरे, अ, जो हैं एक दूसरे से क्वेश्चन करते हैं, बच्चे अपने विचार हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे साझा करते हैं। तो in this question are ask about the student attitude, belief, opinion और आइडियाज की इसमें विद्यार्थियों के जो दृष्टिकोण है, विश्वास है, राय है और विचारों के बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों के माध्यम से ही, एक डिस्कशन के माध्यम से ही टीचर को बच्चों के जो एटीट्यूड है, बिलीफ है, ओपिनियन है और जो आइडियाज है उसके बारे में पता चलता है। तो this group discusses given topic और इशू इन डेप्थ की यह समूह किसी दिए गए विषय पर या मुद्दे पर गहराई से चर्चा करता है। Participant in this discussion are free to talk with other members of the group की इसमें जो भी पार्टिसिपेंट है, जो भी स्टूडेंट है, एक दूसरे से बात करने के लिए बिल्कुल फ्री होते हैं। इस विधि द्वारा विद्यार्थियों के दृष्टिकोण, ज्ञान, समझ और अनुभवों का पता चलता है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि focusgroupdiscussion क्या है और जो ग्रुप डिस्कशन क्या है उससे थोड़ा किस तरह से अलग है। अब हम बात करते हैं पीयर एंड selfassessment की बात करते हैं, सहकर्मी और स्व आकलन। तो ये क्या होता है? तो अक्सर हम देखते हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में कि बच्चे ग्रुप में काम करते हैं। अब जब ग्रुप में काम करते हैं तो अक्सर एक दूसरे को अपना फीडबैक भी देते हैं, एक दूसरे को क्रिटिसाइज भी करते हैं, एक दूसरे को अप्रिसिएट भी करते हैं। तो इससे क्या होता है, बच्चे एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, अपनी प्रतिक्रिया प्रदान करते हैं। तो इससे बच्चों को क्या पता चलता है कि उनको पता चलता है कि हाँ, कोई भी पर्टिकुलर काम है हम किस तरह से कर रहे हैं, ठीक से कर पा रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, या हमारा जो फ्रेंड है वो काम को ठीक से कर रहा है कि नहीं कर पा रहा। तो अक्सर हम एक दूसरे को इवेल्युएट करते हैं, एक दूसरे को असेस करते हैं, एक दूसरे को फीडबैक देते रहते हैं। तो it also equips them with the skill to self assess and improve their own work. यह उन्हें आत्म आकलन करने और स्वयं के काम में सुधार करने के कौशल से भी लैस करता है। और किस तरह से, क्योंकि हम एक दूसरे को इसमें क्या कर रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, it gives student an opportunity to critically evaluate group members की यहाँ पर विद्यार्थियों को समूह के सदस्यों का आलोचनात्मक आकलन करने का अवसर देता है। जब हम कहते हैं क्रिटिकली इवैल्यूएट, मतलब इसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही चीजें आ जाती हैं। और इसके अलावा यहाँ पर बच्चा खुद को भी असेस करता है कि वो भी किसी काम को ठीक तरीके से कर पा रहा है कि नहीं, अगर नहीं कर पा रहा तो उसको कहाँ सुधार करने की ज़रूरत है। तो इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, इट प्रमोट्स सेल्फ रिफ्लेक्शन, यह आत्मचिंतन को बढ़ावा देता है। बच्चा अपने बारे में भी सोचता है कि वो जो काम कर रहा है किस तरह से कर रहा है, सही कर पा रहा है कि नहीं। इसके अलावा जो उनके पीयर हैं उसको भी देखता है, उसको भी इवेल्युएट करता है, उनको भी फीडबैक देता है। तो इससे क्या होता है, इट प्रमोट्स सेल्फ रिफ्लेक्शन की आत्मचिंतन को बढ़ावा देता है। तो इस तरह से हमने देखा कि Alternative Assessment जो उसके अलग-अलग जो टेक्निक्स हैं कौन-कौन से हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।